Hello everyone, welcome back to just simplify. आज मैं आपके साथ बहुत ही यूज़फुल से kitchen tips शेयर करने वाली हूँ, तो दो मिनट का टाइम निकाल के वीडियो पूरी देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते। नंबर वन, यदि नींबू का अचार ख़राब होने लगे तो इसमें थोड़ा सा सिरका डाल के हल्की आंच पे पका लें, अचार ख़राब नहीं होंगे। नंबर टू, सूजी का halwa बनाते समय उसमें पानी की जगह दूध का इस्तेमाल करें, हलवे टेस्टी बनते हैं। नंबर थ्री, यदि आपकी कैंची का धार कम हो गया है तो नमक के डिब्बे में दो तीन बार चला ले, कैंची का धार अच्छा हो जाता है। नंबर फोर, पराठे बनाते समय एक उबले आलू को कद्दूकस करके डालें, पराठे जो है बहुत ही टेस्टी और मुलायम बनते हैं। नंबर फाइव, रोटी बनाते समय रोटी को गैस की फ्लेम पे बिल्कुल भी ना सेकें, नुकसानदायक होता है, इसे हमेशा तवे पर ही फुलाएं। नंबर सिक्स, रात को सोते समय रूम में हीटर बिल्कुल भी ना जलाएं, इससे रूम में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। नंबर सेवन, बिना अंडे के सॉफ्ट और स्पंजी केक अगर आपको बनाना है तो केक के बैटर में एक पके हुए केले और दही का इस्तेमाल करें, केक स्पंजी बनेंगे। नंबर एट, नारियल की बर्फ़ी बनाते समय दूध की जगह मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करें, इससे जो बर्फ़ी है वो टेस्टी बनती है। नंबर नाइन, अगर आप कुकर में दाल बना रहे हैं तो उसमें एक चम्मच सरसों का तेल डालें, इससे दाल बाहर नहीं आते हैं। नंबर टेन, मसाले के डिब्बे में थोड़ा सा नमक डाल देने से मसालों में जाले नहीं पड़ते हैं और वो फ्रेश रहते हैं। नंबर इलेवन, दाल में देसी घी का तड़का लगा देने से दाल का जो टेस्ट है वो बढ़ जाता है। नंबर ट्वेल्व, आलू उबालते समय कुकर में एक चम्मच नमक डाल देने से आलू फटेंगे भी नहीं और आपके छिलके जो है आसानी से निकलेंगे। नंबर थर्टीन, halwa बनाते समय हलवे में चीनी की जगह अगर आप चाशनी का इस्तेमाल करते हैं तो हलवे का कलर और टेस्ट दुगना हो जाता है। नंबर फोर्टीन, चाय को कभी भी दोबारा गर्म करके नहीं पीना चाहिए, इससे एसिडिटी की प्रॉब्लम बढ़ जाती है। नंबर फिफ्टीन, टमाटर के सूप में थोड़ा सा ब्रेड का चूरा मिक्सी में बनाकर डालेंगे तो सूप गाढ़ी और टेस्टी बनती है। I hope कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही और टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you so much for.